हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की कॉम्पिटिटिव सीरीज है और इसमें आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण विचारक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोगों को इनका नाम पता है, Robert Redfield. हम लोग समाजशास्त्र में इन्हें पढ़ते हैं, हालांकि ये एक मानव शास्त्री या मानव विज्ञानी हैं, लेकिन जब समाजशास्त्र की बात आती है तो Robert Redfield का नाम एक महत्वपूर्ण विचारकों में आ जाता है। Robert Redfield को हम लोग समाजशास्त्र में क्यों पढ़ते हैं, इनके इम्पॉर्टेंट जो भी स्टडी रहे हैं वो कौन-कौन से रहे हैं, इनकी महत्वपूर्ण बुक कौन सी रही हैं, इनका अगर हम एक सार के रूप में बोलें तो ये होगा कि इनका कंप्लीट कंट्रीब्यूशन जो कि हम लोग सोशियोलॉजी में Robert Redfield को पढ़ते हैं वो क्या है। तो आज हम लोग इन्हीं सारे टॉपिक्स पे चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे इनकी इमेज देख सकते हैं, ये Robert Redfield की इमेज है। Robert Redfield, इनका जीवन काल चार दिसंबर उन्नीस सौ सन-, आ, सॉरी, अठारह सौ संतानवे से सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन तक रहा है। एक अमेरिकी मानव विज्ञानी और नृवंश विज्ञानी थे, जिनका मैक्सिको के टेपोजलान, हम लोग टेपोजलान बोलते हैं, में नृवंश विज्ञान संबंधी कार्य लैटिन अमेरिकी नृवंश विज्ञान का एक मील का पत्थर माना जाता है। वे अपने पूरे करियर के लिए शिकागो विश्वविद्यालय से जुड़े हुए थे। तो अगर इनके अल्मा मीटर की बात करें तो शिकागो यूनिवर्सिटी हो जाएगा। उनकी सभी उच्च शिक्षा वहीं हुई और वे 1927 में संकाय में शामिल हो गए और उन्नीस सौ अंठावन में अपनी मृत्यु तक वह वहीं रहे। 1934 से 1946 तक सामाजिक विज्ञान के डीन के रूप में वे कार्य किए। रेडफील्ड शिकागो विश्वविद्यालय की सामाजिक विचार समिति के सह संस्थापक थे। साथ ही शिकागो के अन्य प्रमुख प्रोफेसरों Robert Maynard Hutchins, Frank Knight और जॉन उलरिच नेफ या फिर इन्हें उलरिच नेफ भी कहते हैं, ये भी थे। ओके, इंग्लिश में कंटेंट हम लोग देख लेते हैं। Robert Redfield, इनका अगर लाइफ टाइम देखें दिसंबर four to, sorry eighteen ninety seven to October sixteenth nineteen fifty eight was an American anthropologist and ethnolinguist whose ethnographic work in Tepoztlan, Mexico is considered a landmark of Latin American ethnography. He was associated with the University of Chicago for his entire career.
All of his higher education took place there and he joined the faculty in 1927 and remained there until his death in 1958, serving as Dean of Social Sciences from 1934 to 1946. Redcliffe, uh, uh, sorry, Robert Redfield was a co-founder of the University of Chicago Committee on Social Thought alongside other prominent Chicago professors Robert Maynard Hutchins, Frank Knight and John Ulrich Neff. इनके कैरियर की बात यदि करें तो 1923 में वे और उनकी पत्नी मार्गरेट पार्क रेडफील्ड, तो आप सभी को अगर पता हो, अगर नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ, Robert Redfield जो थे वो रॉबर्ट एजरा पार्क, आप लोगों को नाम पता हो, रॉबर्ट एजरा पार्क के दामाद थे। तो उनकी वाइफ जो थी वो मार्गरेट पार्क रेडफील्ड हैं और ये भी एक मानव विज्ञानी थी। तो ये दोनों जो थे वे मैक्सिको जाते हैं, जहां उनकी मुलाकात मैनुअल गामियो से होती है, जो एक मैक्सिकन मानव विज्ञानी थे और जिन्होंने फ्रांज बोआस, यहाँ पे फ्रांज बोस लिखा हुआ है बट इसे हम लोग फ्रेंच बोआस के नाम से भी जानते हैं, के साथ अध्ययन किया था। रेडफील्ड ने संचार अध्ययन में डिग्री के साथ शिकागो विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। अंततः इन, इन, आ, इसके लॉ स्कूल से जेडी अर्थात इसे ज्यूरिक डॉक्टरेट कहते हैं, और फिर सांस्कृतिक नृविज्ञान में पीएचडी की, जिसे उन्होंने 1927 में वहां पढ़ाना शुरू किया। 1947 में उन्हें अमेरिकन फिलोसॉफिकल सोसाइटी और 1950 में American Academy of Arts and Sciences के लिए चुना गया। मैक्सिकन समुदायों जिसमें कि मोरेलोस में टेपोजलान और युकाटन में चैनकोम से प्रकाशित क्षेत्र अध्ययनों की एक श्रृंखला के बाद 1953 में उन्होंने the primitive world and its transformation, very very important book है, और 1956 में यानी 1956 में पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर प्रकाशित किया। विषयों के व्यापक संश्लेषण में आगे बढ़ते हुए रेडफील्ड ने अंतः विषय विचार के लिए एक मंच अपनाया, जिसमें पुरातत्व, मानवशास्त्रीय भाषा विज्ञान, भौतिक नृविज्ञान, सांस्कृतिक नृविज्ञान और नृविज्ञान शामिल थे। इस, इसी कंटेंट को हम लोग इंग्लिश में भी देख लेते हैं।
कैरियर की यदि बात करें इनके तो in 1923 he and his wife Margaret Park Redfield travel to Mexico where he met Manuel Gamio, a Mexican anthropologist who had studied with Franz Boas. तो ये इनके समकालीन थे। Redfield graduated from the University of Chicago with a degree in communication studies. Eventually with a JD from its law school and then a PhD in cultural anthropology. तो ये जो ये JD होता है ये लॉ में डॉक्टरेट होता है, तो इसको हम JD कहते हैं या फिर इसे ज्यूरिक डॉक्टरेट भी कहते हैं। तो ये JD जो है ज्यूरिक डॉक्टरेट का शॉर्ट फॉर्म है। Okay, which he began to teach in 1927. He was elected to the American Philosophical Society in 1947 and the American Academy of Arts and Sciences in 1950. After a series of published field studies from the uh, Mexican communities Tepoztlan in Morelos and Chankom in Yucatan in 1953, he published The Primitive World and Its Transformation and in 1956 Peasant Society and Culture. Very very important books ये दोनों हैं, दोनों बहुत बार एग्जाम्स में पूछी जा चुकी हैं किताबें, तो ये आप लोगों को पता होनी चाहिए। Moving further into a broader synthesis of disciplines, Redfield embraced a forum of interdisciplinary thought that included archaeology, anthropological linguistics, physical anthropology, cultural anthropology and ethnology. Redfield ने 1955 में लैटिन अमेरिका में किसानों पर शोध करने के अपने अनुभव के बारे में लिखा था। शोध करते समय उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें समाज को एक अलग संस्कृति के रूप में देखने के लिए प्रशिक्षित किया गया था। हालांकि उन्होंने पाया कि लोग व्यापार में शामिल थे और गांव और राज्यों के बीच संबंध थे। इससे भी बढ़कर गांव की संस्कृति सीमित नहीं थी। तो जब आप लोग अगर फोक अर्बन कॉन्टिन्यूम का कॉन्सेप्ट समझेंगे तो वो ये कहते हैं कि ऐसा हम नहीं कह सकते हैं कि जो गांव है वो हमें एक छोर पे नज़र आता है और जो शहर है वो हमें एक छोर पे नज़र आता है। ऐसा नहीं कह सकते हैं कि इन दोनों में हमें कोई संबंध नहीं दिखाई देता है। तो फोक अर्बन कॉन्टिन्यूम का अर्थात सातत्य की बात करते हैं कि गांव की कुछ विशेषताएं हमें शहरों में नज़र आती हैं, शहरों की कुछ विशेषताएं गांव में भी नज़र आती है। तो ये जो कंटिन्यूटी है ये हमें दिखाई देता है। ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये दोनों के दोनों दो छोर पे दिखाई देते हैं, बल्कि किसी न किसी रूप से गांव और शहर जो होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, जुड़े हुए होते हैं।
विश्वास और प्रथाएं अलग थलग नहीं थीं। यहाँ पे आप लोगों को आप क्लियर हो चुका होगा कि अगर हम बात गांव की करें या शहरों की बात करें तो जो विश्वास हैं या प्रथाएं हैं वो अलग थलग हमें नहीं दिखाई देंगी, बल्कि कुछ न कुछ हमें सिमिलैरिटी जो होती है, समानताएं जो होती हैं वो दिखाई देती ही हैं। रेडफील्ड ने महसूस किया कि लोगों का अलग-अलग इकाइयों के रूप में अध्ययन करना समझदारी नहीं है। हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि हम सिर्फ गांव का अध्ययन करें और जिसमें शहर जो है वो अछूता रह जाएगा, बल्कि दोनों की एक दूसरे पे परस्पर निर्भरता होती है। और जब हम गांव का अध्ययन करेंगे तो हमको शहरों का अध्ययन जरूर करना ही पड़ेगा, या फिर हम शहरों का यदि अध्ययन करते हैं तो हमें गांव को समझना जरूरी ही है। तो हम ऐसा नहीं है कि इन सबको अलग-अलग इकाइयों के रूप में हम अध्ययन कर सकते हैं, बल्कि व्यापक परिप्रेक्ष्य को समझना बेहतर होगा। तो इसी तरीके से आप लोग देखेंगे कि जो इनकी कॉन्सेप्ट लिटिल ट्रेडिशन और ग्रेट ट्रेडिशन आती है वो इसी बेस पे आती है। परंपरागत रूप से मानव विज्ञानी छोटी परंपरा अर्थात लिटिल ट्रेडिशन में लोक तरीकों का अध्ययन करते थे। व्यापक सभ्यता जो है वो ग्रेट ट्रेडिशन को ध्यान में रखते हुए करते थे। उन्हें 1950 में American Academy of Arts and Sciences का फेलो चुना गया। शिकागो विश्वविद्यालय में रेडफील्ड के छात्रों में से एक प्रसिद्ध उपन्यासकार कर्ट वोनगुट थे। वोनगुट रेडफील्ड के लोक समाज के पर काम से प्रभावित थे और उन्होंने अपने उपन्यास स्लैपस्टिक में साथ ही साथ अपने गैर काल्पनिक भाषणों और दीक्षांत भाषणों में उनका उल्लेख किया है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट आप लोगों को यहाँ पता चल रहा है कि Robert Redfield से कर्ट वोनगुट जो हैं वो एक प्रसिद्ध उपन्यासकार थे और ये इनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे, बल्कि उसका प्रभाव जो इनका उपन्यास स्लैपस्टिक है उसमें भी देखने को मिलता है। सेम कंटेंट को हम लोग इंग्लिश में यहाँ देख लेते हैं। Redfield wrote in 1955 about his own experience doing research in Latin America on peasants. As he did research, he realized he had been trained to treat the society as an isolated, uh, sorry, isolated culture. However, he found people were involved with trade and there were connections between villages and states. More than that, the village culture was not bounded. Beliefs and practices were not isolated. Redfield realized it did not make sense to study people as isolated unit, but rather it would be better to understand a broader perspective. Traditionally, anthropologists studied folkways in the little tradition, take, uh, sorry, taking into account broader civilization, the great tradition. He was elected a fellow of the American Academy of Arts and Sciences in 1950. One of Radcliffe's students at the University of Chicago was well-known novelist Kurt Vonnegut. Vonnegut was influenced by Redfield's work on the folk society and references him in his novel Slapstick as well as throughout his non-fiction speeches and commencement addresses. इनका वोनगुट की एक यादगार कथन है जिसको हम लोग समझेंगे, जो कि ये रेडफील्ड से जोड़ के कहते हैं, जब मैं शिकागो विश्वविद्यालय गया और वहाँ मानव विज्ञान विभाग के प्रमुख Robert Redfield को लोक समाज पर व्याख्यान देते सुना, जो मूलतः एक स्थिर पृथक विस्तारित परिवार था, तो उन्हों उन्हें मुझे यह बताने की आवश्यकता नहीं पड़ी कि यह कितना अच्छा हो सकता है। वानगुट ने बाद में टिप्पणी की कि डॉक्टर रेडफील्ड का लोक समाज का सिद्धांत मेरी राजनीति के लिए शुरुआती बिंदु रहा, जैसी कि वे हैं। यहाँ पे इंग्लिश में सेम कमेंट है, when I went to University of Chicago and I heard the head of Department of Anthropology Robert Redfield lecture on the folk society, which was essentially a stable, isolated, extended family. He did not have to tell me how nice that could be. Vonnegut would later remark that Dr. Redfield's theory of the folk society has been the starting point of my politics, such as they are. विद्वानों के विचार में हम लोग देखते हैं क्या कंटेंट हम लोगों को दिखाई दे रहा है। अपने क्षेत्र नृविज्ञान कार्य के अलावा रेडफील्ड ने सामाजिक विज्ञान के दर्शन में सार्वजनिक और प्रकाशित योगदान दिया। व्याख्यानों की एक श्रृंखला में रेडफील्ड ने सामाजिक वैज्ञानिक के काम की मूल्य आधारित समझ के साथ साथ सामाजिक विज्ञान और मानविकी के लिए एक एकीकृत दृष्टिकोण की वकालत की है। उदाहरण के लिए मूल्य मुक्त विज्ञान की वकालत करने वालों के खिलाफ रेडफील्ड ने तर्क दिया है कि ये इनका कथन है जो कि एक इम्पॉर्टेंट कोट हो जाता है, क्योंकि जब एग्ज़ाम में पूछा जाता है तो सेम यही कथन जो है वो वहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है, पूछ दिया जाएगा यह कथन किस विचारक का है। सामाजिक वैज्ञानिक के मूल्य उसके नैदानिक कार्य के लिए, सॉरी, उसके वैज्ञानिक कार्य के लिए आवश्यक हैं। मूल्य सामाजिक विज्ञान के तरीकों का एक हिस्सा होता है, वे अन्य लोगों के मूल्यों के बारे में जानने का साधन होता है। तो यहाँ पे जो वैल्यूज़ होते हैं, मूल्य जो होते हैं, उसकी इम्पोर्टेंस इन्होंने बताई है और इन्होंने कहा है कि जो सामाजिक वैज्ञानिक के मूल्य होते हैं उसके वैज्ञानिक कार्य के लिए आवश्यक होते हैं।
रेडफील्ड के अनुसार समाज वैज्ञानिक केवल अध्ययन ही नहीं करता बल्कि सक्रिय रूप से मूल्यों का निर्माण भी करता है। ओके, उनका तर्क है कि सामाजिक विज्ञान अच्छे जीवन के बारे में हमारे विश्वासों को बनाने के तरीकों में से एक होता है। यह उपदेशों की तरह नहीं करता है। ये जो होता है वो उपदेशों की तरह कार्य नहीं करता है, जो कि हमें बताता है कि अच्छा क्या है और हमारा कर्तव्य क्या है। क्योंकि हम वैल्यूज़ की बात करें तो जैसे होता है कि हम किसी बड़े को देखते हैं तो नमस्कार करते हैं या चरण स्पर्श करते हैं, तो ये हमारी वैल्यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे रेडफील्ड कहते हैं कि जो सामाजिक विज्ञान है ये अच्छे जीवन के बारे में हमारे विश्वासों को बनाने के तरीकों में से एक है, ना कि ये उपदेश देने का कार्य करता है कि हमें ये बताए कि ये अच्छा है या या हमारा कर्तव्य क्या है या क्या बुरा है, हमें नहीं करना चाहिए। यह नैतिकता की तरह नहीं करता जो आचरण की प्रकृति के बारे में केंद्रीय प्रश्नों की जांच करके और आचरण के व्यवस्थित नियमों की आलोचना करके और उन्हें तैयार करके करता है। यह विज्ञान बने रहकर ऐसा करता है। यह हमें यह स्पष्ट करके करता है कि हमारे विकल्प हमें कहाँ ले जाते हैं और किस लक्ष्य तक पहुँचने के लिए किन साधनों का उपयोग किया जाना चाहिए। यह हमारी समझ को बढ़ाकर करता है कि हमारे आदर्श जो होते हैं हमारे व्यवहारों के साथ कहाँ संघर्ष में हैं। जैसे कि हर किसी की अपनी एक आइडियोलॉजी होती है, हमारे कुछ आदर्श होते हैं कि हम हमें ऐसा रहना चाहिए, हमें ये चीज़ नहीं करना चाहिए। लेकिन जब हम प्रैक्टिकल लाइफ को जीते हैं, जब व्यवहारों की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं एक हमें प्रतिद्वंदिता दिखाई देती है कि आदर्श हमारे कुछ और कहते हैं लेकिन व्यवहार में हमें कुछ और करना पड़ता है और हमारे आदर्श एक दूसरे के साथ कहाँ संघर्ष में हैं। और यह विशेष समाजों और विशेष व्यक्तियों के उन गहन अध्ययनों के माध्यम से करता है जो आमतौर पर नैतिकता में नहीं किए जाते हैं और जो उपदेशक की शक्तियों और जिम्मेदारियों से बाहर हैं। तो ये इन्होंने जो वैल्यूज होती हैं, मूल्य होती हैं, उस पे रेडफील्ड का एक तर्क है, यहाँ पे मैंने मेंशन किया और हम लोग सेम कंटेंट को इंग्लिश में अभी देखेंगे। In addition to his field anthropology work, Redfield made public and published contribution to the philosophy of social science. In a series of lectures, Redfield advocated for a values-led understanding of the work of the social scientist as, uh, as well as a unified approach to the social sciences and the humanities.
against those who advocate for value-free science. For example, Redfield argued that the value of the social scientists are necessary to his scientific work. Values are a part of the method of social science. They are the means to learning about other people's values. For Redfield, the social scientist does not merely study but actively forms values. He argues that social science is one of the ways to form our convictions as to the good life. This it does not a preaching does it by telling us what the good is and what our duty is. Means क्या सही होता है और क्या हमारा ड्यूटी है। It does not do it as ethics does it by examining central questions as to the nature of conduct and by criticizing and formulating systematic rules of conduct. It does it by remaining science. It does it by making clear to us where our choices lead us and what means must be employed to reach what ends. It does it by extending our understanding of where our ideals are in conflict with our practices and where our ideals are in conflict with each other. And it does this through those intensive studies of particular societies and particular mean which are not ordinarily carried on in ethics and which are outside the powers and responsibilities of the preacher. Redfield ने जर्मन विश्वविद्यालय प्रणाली की इस प्रवृत्ति का समर्थन भी किया कि सामाजिक विज्ञान और मानविकी को एक साथ गिस्टेस्विसेनशाफ्टन गिस्टेस्विसेनशाफ्टन आध्यात्मिक या मानव विज्ञान के रूप में जोड़ा जाए। तो इसका मीनिंग क्या है हम लोग थोड़ा ये देख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसका मीनिंग जो है मेंशन किया है। गिस्टेस्विसेनशाफ्टन का अर्थ ये होता है मानव विज्ञानों का एक समूह होता है, मानव विज्ञानों का ये एक ग्रुप होता है, जैसे कि इसमें दर्शन आता है, इतिहास, भाषा विज्ञान, संगीत विज्ञान, भाषा विज्ञान, यहाँ पे सेम रिपीट हो गया है, रंगमंच अध्ययन, साहित्यिक अध्ययन, मीडिया अध्ययन, धार्मिक अध्ययन और कभी-कभी न्यायशास्त्र भी, जो जर्मन विश्वविद्यालयों में पारंपरिक है। इसका अधिकांश विषय जो होता है वो सामान्य अंग्रेजी बोलने वाले विश्वविद्यालय में मानविकी के अंतर्गत आता है। तो इसे ही हम गेस्टेस्विसेनशाफ्टन कहते हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग समझ लेते हैं।
रेडफील्ड ने इस विषय पर विस्तार से एक लेख लिखा जिसका शीर्षक था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग जरूर याद रखिएगा, social science among the humanities. आप सभी को पता है कि इसको ह्यूमैनिटीज़ के अंतर्गत हम रखते हैं, तो जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ओके, जो मूल रूप से उन्नीस सौ इक्यावन में मेजर अ क्रिटिकल जर्नल में प्रकाशित हुआ था और बाद में उनके मरणोपरांत पत्रों में संकलित किया गया था। जबकि सामाजिक विज्ञान के तरीके प्राकृतिक विज्ञान के तरीकों की नकल करने का प्रयास कर सकते हैं, रेडफील्ड ने तर्क दिया कि सामाजिक विज्ञान और मानविकी अध्ययन का एक सामान्य विषय साझा करते हैं और उन्हें एकजुट करते हैं। वह बताते हैं, नाटककार जो होते हैं और उपन्यासकार की तुलना में कोई भी मानव प्रकृति की जांच और समझ में अधिक गहराई से शामिल नहीं है। मानव प्रकृति के बारे में जानने में साहित्य के लोग और सामाजिक विज्ञान के लोग एक साझा प्रयास, एक साझा रुचि साझा करते हैं। ओके, सेम कंटेंट को हम लोग यहाँ पे इंग्लिश में देखेंगे। Redfield also favoured the tendency of the German university system to associate the social science and humanities together as, यहाँ पे आप लोगों को सेम वर्ड यहाँ पे दिख रहा है, जिसे चिनबॉब क्या था, एक मिनट हम लोग फिर से देख लेते हैं। यहाँ पे चूंकि इंग्लिश में ऐसे लिखा गया है तो गिस्टे स्वीसेनचेफ्टेन, ओके, गी सेस गिस्टे स्वीसेनचेफ्टेन, ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेम वर्ड है। The spiritual are human sciences. Redfield explored this topic at length in an article entitled Social Science Among the Humanities. तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, ये ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा। ये आप लोगों से नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि इसके अंतर्गत जैसा कि अभी हम लोग डिस्कस किए कि जो सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ का या मानविकी के हम बोलें अंतर्गत में जो बहुत सारे सब्जेक्ट आते हैं, इन सभी को अगर हम कंपाइल कर दें तो ये हमारा गिसेस्ट, हम अगेन हम इस नाम को कंफ्यूज कर रहे हैं, ओके मैं देखती हूँ, गिस्टे स्वीसेनचैप्टेन, अगेन देखते हैं गिस्टे, यहाँ पे आप लोग देखते हैं गिस्टे स्वीसेनचैप्टेन, तो इस वर्ड से हम इसे जानते हैं। तो चूँकि यहाँ पे क्या होता है कि ये एक जर्मन लैंग्वेज में लिखा गया है, इसलिए हम लोग इसको करेक्टली प्रोनाउंस नहीं कर पाते हैं, बट आप लोगों को ये सारी जो टर्म्स होते हैं एटलीस्ट इससे फैमिलराइज होना चाहिए कि हाँ ये वर्ड जो है हमें पता है। तो एक बार हम लोग देखेंगे फिर से गिस्टे स्वीसेनचैप्टेन।
ये एक ऐसा नाम है या ये एक ऐसा फील्ड हम कहें माना जाता है जिसमें कि हम सोशल साइंस और ह्यूमैनिटीज़ को एक साथ रखते हैं। Okay, originally published in 1951 in Measure a Critical Journal. तो मेजर अ क्रिटिकल जर्नल में ये बाद में पब्लिश हुआ था and later collected in his posthumous paper, यानी मरणोपरांत जो पेपर्स थे उन पेपर्स के रूप में छपा था। Okay, while the method of the social sciences may attempt to mimic the methods of the natural sciences, Redfield argued the social sciences and the humanities is share a common object of study that unites them. तो ऐसा हम नहीं कह सकते हैं कि सोशल साइंस जो होता है वो जो ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट हैं उससे अलग है, बल्कि ये दोनों के दोनों एक दूसरे से अपने <clears throat> जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं या स्टडी करने का तरीका है उसको साझा करते हैं। He explains no one is more deeply engaged in the examination and understanding of human nature than are the dramatist and the novelist. Okay. In learning about human nature, men of literature and men of social science share a common effort, a common interest. तो यहाँ पे ये कहते हैं कि चाहे वो कोई लिटरेचर का व्यक्ति हो या फिर सोशल साइंस का व्यक्ति हो, ये दोनों के दोनों एक कॉमन एफर्ट और कॉमन इंटरेस्ट जो होता है वो शेयर करते हैं। ओके, यहाँ पे मुझे शिकागो यूनिवर्सिटी का जो लाइब्रेरी है वहाँ से कुछ ऑनलाइन कंटेंट जो है वो हमें अवेलेबल हुआ, तो मुझे लगा आप लोगों के साथ इसको डिस्कस कर लेना चाहिए। तीन पेजेस हैं, ये तीनों पेज इंग्लिश में हैं। इनका एक ब्रीफ जो क्या आखिर में शिकागो यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी से कंटेंट निकल के आता है उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे। Robert Redfield was perhaps the quintessential, यानी कि सर्वोत्कृष्ट यानी सर्वोत्तम product of a University of Chicago education. He began in the laboratory school, went from there to the college, then to the law school for a JD. आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इसको डॉक्टरेट इन लॉ भी कहते हैं। And finally to the Department of Sociology and Anthropology for a PhD. He joined the university faculty in 1927 as an in, uh, instructor in anthropology. तो ऑलरेडी हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, बट चूंकि ये हम लोग शिकागो यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी से Robert Redfield पे क्या मुझे कंटेंट मिला है उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं।
Redfield began his anthropological training just as the discipline was completing its transformation from a museum-oriented field to one that sought systematically to study the patterns and mechanism of social behavior. ये आप लोग एक की टर्म के रूप में है, ध्यान रखिएगा। As part of a department that was closely linked to sociology, Redfield set out to examine the modernizing process underway in many primitive areas around the world. Okay. His interest whetted years earlier during a vacation. Redfield traveled to Mexico in 1926 and again in 1930 for what was to be the beginning of a comparative study of four communities at various stages in their confrontation with modern society, published in, in 1930 as Tepoztlan, a Mexican uh, village. यहाँ पे टीलेज लिखा हुआ है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। I don't know इसमें टीलेज है या, बट हम लोग जो पढ़ते हैं और टेपोजलान अ मैक्सिकन विलेज पढ़ते हैं, तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा, चूँकि ये वहाँ का सेम कंटेंट मैंने यहाँ पे पेस्ट किया है तो मुझे डाउट है कि ये टीलेज है या विलेज है, बट हम लोग जो पढ़ते हैं टेपोजलान अ मैक्सिकन विलेज के रूप में पढ़ते हैं। His dissertation marked the beginning of a series of books on peasant life in Mexico. Chankom करके एक बुक आती है इनकी 1934 में, the first of three books focused specifically on the Yucatan, was followed by the folk culture of the Yucatan 1941. In 1948, Redfield returned to Chankom and in 1950 published A Village That uh, Chose uh, pro Progress. Okay. In addition to his research and teaching duties, Redfield served as Dean of the Social Sciences from 1934 to 1946. A close friend of Robert M. Hutchins, Redfield also organized the Atomic Energy Control Conference in September 1945. The aim was to look ahead to a world living with the consequences of atomic weaponry and to begin formal discussions of the techniques of moving toward a world government, one of Hutchins' favorite metaphors. Okay, तो ये एक मेटाफर है जो कि यूज किया गया है, techniques of moving toward a world government. Redfield's anthropological interest shifted over time, a change reflected in the book he wrote during in 1950s, The Primitive World and Its Transformation, very very important book in 1953, and Peasant Society and Culture in 1956. Leaving the more narrowly defined field of folk and peasant studies, Redfield sought to understand the implications of wider culture change. Influenced by the work of Milton Singer, Redfield began to synthesize, uh, synthesize anthropological study into an historical study of civilization. तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये मिल्टन सिंगल, सिंगर से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, प्रभावित होते हैं और बाद में जो इनका एंथ्रोपोलॉजिकल जो स्टडीज़ था वो हिस्टोरिकल की तरफ मुड़ जाता है। The program resulting from his work encourage the conclusion of non western civilization as part of the university's course offering in the college. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि ये जो है आप लोगों को लैटिन अमेरिका यानी कि दक्षिण अमेरिका के जितने शोध हैं या फील्ड वर्क हैं इससे Robert Redfield जुड़े हुए हैं। Included among a collection of essays compiled after Redfield's death in 1958 is a version of a lecture Redfield gave shortly after his appointment as Dean of the Social Sciences. The essay entitled Anthropology, Unity and Diversity, very very important, ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं जो कि हमें नहीं पता होता है। तो ये इन्होंने एक ऐसे भी लिखा था जो कि उसका टाइटल था anthropology unity and diversity, emphasize the point that anthropology stood astride the bridge that separated historical and scientific inquiry. The archaeologist, anthropological linguists, physical anthropologist, social anthropologist and ethnologist were all interested, he said, ये इनका कोट है, in people in general rather than their own people in particular. In his essay, as throughout his career, Redfield emphasized a diversity of anthropological method and the unity that lay in common way of looking at human culture. Okay, यहाँ पे कुछ कंटेंट हम लोग इनके थोड़े हिंदी में समझते हैं। रेडफील्ड के अनुसार लोक समाज जो होता है या जिसे हम ग्रामीण समाज भी कहते हैं, ये भी मान सकते हैं, फोक सोसाइटी जिसे हम कहते हैं, ये लघु, दूर दूर छिटके हुए, अनपढ़ तथा सामाजिक रूप से समरस समाज होते हैं। इन समाजों में घनिष्ठ सामाजिक एकता अर्थात लगाव और नातेदारी की भावना होती है। इनकी साझा संस्कृति की जड़ें परंपरा और धर्म में गड़ी होती हैं।
इस समाजों में अवैयक्तिक और कानून सम्मत व्यवहार की अपेक्षा, यानी कि यहाँ पे अवैयक्तिक रिलेशन नहीं देखने को मिलता है, या इसे हम कह सकते हैं कि फॉर्मल रिलेशन नहीं देखने को मिलता है, बल्कि वैयक्तिक और स्वतः स्फूर्त व्यवहार होता है, यानी हम आमने सामने का संबंध देखने को मिलता है और वैयक्तिक रिलेशन होता है, पर्सनल होता है, ना कि इम्पर्सनल होता है। यही नहीं, इन समाजों में वैधिक जी बौद्धिक जीवन जो होता है वो न के बराबर ही होता है। ऐसे समाज स्वतः विकसित होते हैं, इनकी प्रकृति मौलिक, प्रारंभिक और निश्चितता लिए होती है। लोक समाज के चरित्र चित्रण के साथ साथ रेडफील्ड ने नगरीय समाजों की विशेषताओं और लोक समाजों का नगरीय समाजों में बदलने की प्रक्रिया का भी उल्लेख किया है। तो यहीं पे हम फोक अर्बन जो कॉन्टिनम है इसको हम समझते हैं। नगरीय समाजों की विशेषताएं बताए बताते हुए उन्होंने लिखा है कि इन समाजों में लोक समाजों के ठीक विपरीत विशेषताएं पाई जाती हैं, जैसे कि पृथक्करण का अभाव होता है, विषम रूपता होती है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी हमें देखने को मिलती है, और डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, सामाजिक विघटन होता है, लौकिकीकरण, घनिष्ठता का अभाव हमें दिखाई देता है, क्योंकि शहरों में जो होते हैं सभी लोग, नगरीय जीवन जो होता है उसमें सब लोग अपने अपने कामों में व्यस्त होते हैं। यहाँ तक कि उनका पड़ोसी कैसा है या उनके नेबरहुड में कौन है, क्या रह हो रहा है, चल रहा है, कुछ भी नहीं पता रहता है। सब लोग अपनी अपनी लाइफ में व्यस्त होते हैं। सन उन्नीस सौ इक्यावन में टेपो जलान गांव का एक पुनः अध्ययन जो है वो आस्कर लेविस के द्वारा किया गया था। ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो कि पूछा जाता है कि जो टेपो जलान गांव है उसका फिर से अगर किसी ने अध्ययन किया था या ऐसा कौन सा थिंकर है जिसने टेपो जलान का अध्ययन किया था, तो इसमें Robert Redfield तो आते ही हैं, आस्कर लेविस भी आते हैं। और जिसमें गांव के उन पहलुओं जैसे कि अर्थव्यवस्था, जनसंख्या और राजनीति का अध्ययन किया गया जिन्हें रेडफील्ड ने छोड़ दिया था। तो अगर हम रेडफील्ड के अध्ययन की बात करें तो इन्होंने, आप लोग यहाँ पे जैसा कि देखा कि लोक समाज और जो नगरीय समाज है उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक इन्होंने बताई, विशेषताएं बताई, तो इन्होंने रेडफील्ड ने सिर्फ इतनी ही इसकी व्याख्या की या इतना ही समझने की कोशिश की कि कैसे लोग इंटरडिपेंडेंट होते हैं, किस तरीके से लोग एक दूसरे से समरूपताएं लिए हुए होते हैं या दोनों की अपनी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। जबकि आस्कर लेविस जब जाते हैं उन्नीस सौ इक्यावन में टेपो जलान गांव का फिर से अध्ययन करने के लिए, तो वो वहाँ की अर्थव्यवस्था क्या है, वहाँ की जनसंख्या क्या है, वहाँ की राजनीतिक परिप्रेक्ष्य जो है हमको कैसा देखने को मिल रहा है, इन सब का अध्ययन किए जो कि रेडफील्ड ने नहीं किया था। यहाँ पे आस्कर लेविस एक बात और कहते हैं कि रेडफील्ड जब गए थे टेपोजलान गांव का अध्ययन करने के लिए, तो जो वहाँ पे हमें एक विषमता देखने को मिलती है या वहाँ पे जो गरीबी थी या जो उस गांव में संघर्ष था, इन सारे मुद्दों को Robert Redfield ने नहीं देख पाया था, यानी प्रॉपर वहाँ की स्टडी नहीं कर पाए थे, वहाँ का अध्ययन नहीं कर पाए थे। उन बातों का जिक्र करते हैं ऑस्कर लेविस। ओके, अब हम लोग इनकी कुछ इम्पॉर्टेंट जो बुक्स हैं उसको देख लेते हैं। तो पहली बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक, हाँ वहाँ पे ट्रीलेज लिखा हुआ था तो आई थिंक वो मिस प्रिंटिंग हो गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Tepoztlan a Mexican village a study of folk life. Okay, 1930 यहाँ पे मेंशन किया गया है। Folk culture of the Yucatan 1948। Next the primitive world and its transformation. ये जितने बुक आप लोगों को दिख रहे हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक हैं, ये आप लोगों को जरूर याद रखना है। The role of cities in economic development and cultural change, the little community, talk with a stranger, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा गया है। ओके, अब हम लोग इनके कुछ बुक्स के फ्रंट पेज कवर देख लेंगे जिससे कि आप लोगों को बुक्स ईजिली याद हो सके। तो यहाँ पे आप लोग पहली बुक देख सकते हैं the little community peasant society and culture Robert Redfield की। यहाँ पे the folk society, next book peasant society and culture, folk culture of Yucatan, next the primitive world and its transformation, Tepoztlan a Mexican village. यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं चैन कॉम अ माया विलेज करके इन्होंने एक बुक लिखी हुई है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी जो मैंने बोला कि शिकागो यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी से मुझे कंटेंट मिला था, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये उस समय का Robert Redfield का फोटोग्राफ है, उसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है फोटोग्राफ ऑफ Robert Redfield. और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टेपोजलान फील्ड के नोट्स हैं ये 1926 टू 1927 के। तो इनकी ओन हैंड राइटिंग में जो नोट्स हैं वो यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। तो दोस्तों आज हम लोग Robert Redfield से संबंधित जितने भी फैक्ट्स थे वो सभी हम लोगों ने डिस्कस किया। आखिर में इनके जो भी कंट्रीब्यूशंस रहे हैं, इनको अगर किसी थिंकर ने क्रिटिसाइज़ किया है जैसा कि ऑस्कर लेविस ने किया है, ये किन किन विचारकों से इम्प्रेस्ड थे या ये इन्फ्लुएंस थे, ये कह सकते हैं प्रभावित थे, तो उसके बारे में चर्चा किए। अच्छा, यहाँ पे एक बात मैं और बता दूं कि जब अगर बात हो रही है Robert Redfield के जब लोक शहरी सातत्य इसे कहते हैं हिंदी में, या इसे फोक अर्बन कॉन्टिनम कहते हैं। तो ये एक तरीके से कुछ किताबों में ये भी दिया गया है कि जो एमाइल दुर्खीम थे, इमाइल दुर्खीम जो थे, तो उन्होंने जो, सॉरी यहाँ पे दुर्खीम है, एमाइल दुर्खीम की जो प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी था और उसके बाद की जो प्रो पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी या इंडस्ट्रियल सोसाइटी हम बोलेंगे, उसके कॉन्सेप्ट से भी ये कहीं ना कहीं प्रभावित थे। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसके साथ एक नाम और आता है टॉनीज का। तो टॉनीज के और एमाइल दुर्खीम के ये जो कॉन्सेप्ट्स थे, इससे भी Robert Redfield जो हैं अपने फोक अर्बन कॉन्टिन्यूम का जो कॉन्सेप्ट है उसके लिए प्रभावित थे। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसमें एमाइल दुर्खीम का और टॉनिस का नाम भी जोड़ के देखा जाता है कि अगर ये बात की जाए कि Robert Redfield किससे प्रभावित थे। तो दोस्तों, यदि आप लोगों को मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आता है और यदि मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। I hope कि जो भी आप लोगों के आगामी एग्ज़ाम्स आने वाले हैं उसमें आज का जो लेक्चर है वो काफ़ी कुछ हेल्प करेगा। और आप लोग लाइक ज़रूर किया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।